हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं लेके आया हूं आपके लिए एक अनदर वीडियो। दोस्तों आज से पाँच दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने ये बताया था कि किस तरीके से मैंने अपने क्रेडिट कार्ड का Settlement कराया, मेरे घर पे जो Recovery agent आते थे, मेरे को कितना अमाउंट पे Settlement कराना पड़ा, मेरा सिविल जो है कैसे इन दो सालों में ठीक हुआ, तो वो सारी जानकारी मैंने उस वीडियो में दी थी। लेकिन काफ़ी सारे कस्टमर मेरे से उसमें ये सवाल पूछ रहे थे कि कैसे मैं Recovery agent से अपना छुटकारा पाऊँ, मेरे घर पे बार बार Recovery agent आते हैं, मेरे को क्या करना चाहिए, मैं घर छोड़ दूँ क्या। तो ऐसे ऐसे लोग जो है वो कमेंट कर रहे थे। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जैसे सिचुएशन में अभी आप हैं तो उसी सिचुएशन में मैं आज से दो साल पहले था। मैं भी यही यूट्यूब पे वीडियोज़ देखता था और ये सोचता था कि किस तरीके से मेरे घर पर Recovery agent ना आए। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपको काफ़ी सारे ऐसे यूट्यूब पे वीडियोस मिलेंगे जिसमें आपको ये बताया जाता है कि आप पुलिस के पास जा सकते हैं, आप वकील हायर कर सकते हैं, कोर्ट में जाके बता सकते हैं कि इस तरीके का मेरे साथ प्रॉब्लम हो रहा है। तो लिटरली मैं आपको बताऊँ, आज से दो साल पहले जब मेरे साथ ऐसे ही हुआ था तो Recovery agent मेरे घर पे आते थे, मतलब मेरे को धमकाते थे कि तुम क्रेडिट कार्ड का पेमेंट कैसे भी करो या लोन का पेमेंट जो है आप कैसे भी करो, हम नहीं जानते। तो कभी भी आ जाते थे, कभी नौ बजे रात को आ गए, कभी सुबह छः बजे ही आ जाते थे। ऐसा भी होता था कि सुबह सुबह छः बजे, क्योंकि उनको भी लगता था क्या पता ये ऑफिस चला जाए या कहीं पर चला जाए, तो इससे पहले ही पहुँच जाओ, इसके घर से निकलने से पहले। तो काफ़ी सारे मतलब एजेंट आते थे, अलग अलग एजेंट आते थे। तो मैंने भी यूट्यूब पर ऐसे वीडियोज़ देखे, पढ़ा भी कि वकील का सहारा ले सकते हैं या पुलिस के स्टेशन के पास जा सकते हैं। तो मैं जब जब मेरे साथ ऐसे होने लगा तो मैं एक बार पुलिस स्टेशन गया अपने घर के जो नियर बाय था, तो वहाँ पर मेरे को पुलिस वाले ने क्या बोला मैं आपको बताता हूँ। उसने मेरे को ये बोला कि जब तूने लोन लिया था, ऐसा बोला उन्होंने सीधे लिटरली, जब तूने लोन लिया था तो क्या मेरे से पूछ के लोन लिया जो मैं तेरी हेल्प करूँ? आप लोन तू पे कर या नहीं कर उससे मेरे को कोई लेना देना नहीं है। साफ साफ बोलना ये था। ऐसा नहीं है कि आप जिस जगह पे रहते हैं वो भी पुलिस वाले आपको ऐसे ही बोलेंगे। अब मेरे साथ जो हुआ मैं आपको वो बता रहा हूँ कि आपके पास एक ऑप्शन तो ये हो गया कि आप पुलिस स्टेशन जाके बता सकते हैं कि इस तरीके से मेरे साथ हो रहा है। अगर वो पुलिस वाला आपको मान के चलिए आपको बोल देता है कि ठीक है मैं हेल्प करूंगा, तो उसका मजाल नहीं है कि Recovery agent वाला आपको आके परेशान करे बार बार। अब दूसरा तरीका आपके पास होता है कि आप कोर्ट पर जाए और वहाँ पर ये बात बताएं कि आपके साथ इस तरीके का हो रहा है कि आपके पास Recovery agent आ रहे हैं, कभी भी वो आ जाते हैं और आपको परेशान करते हैं। तो मैं आपको लिटरली बताता हूँ कि जब मैं फर्स्ट टाइम कोर्ट गया था, मतलब आज तक मैंने कोर्ट गए नहीं, किसी भी रीज़न से नहीं गया था कोर्ट, मैं कोर्ट पे गया और वहाँ पर ना पता है आपको क्या होगा कि वकील आपके पास खुद चल के आएंगे, आप वकील के पास नहीं जाते, आप वकील आपसे आगे पूछता है कि क्या प्रॉब्लम हो गई। तो ऐसे मैंने भी मना कर दिया उस टाइम में, मैंने बोला कि नहीं नहीं मेरे को मैं देख लूँगा अब क्या प्रॉब्लम है। लेकिन फिर मेरे को एक और वकील आके पूछता है कि क्या प्रॉब्लम है मेरे को बताओ, मैं सॉर्ट आउट कर दूंगा। वो मेरे को ठीक लगे, थोड़े एजेड थे, तो मैंने उनको बोला कि सर ऐसी ऐसी प्रॉब्लम है, मेरे घर पे Recovery agent आते हैं, मेरे पास पैसे नहीं है पे करने के लिए, मैं क्या करूँ आप मेरे को बताओ। तो वो कहता है कि मैं यहाँ से नोटिस यहाँ से कर देता हूँ, यहाँ से नोटिस आप वहाँ जाएगा, आप Recovery agent वाला आएगा तो आप नोटिस दिखा देना कि ये है फलाना है।
उससे मैंने बात की तो उसने मेरे से चार्ज लिया आठ सौ रुपये, उसके जो भी चार्ज थे वो एट हंड्रेड रुपीज़ चार्ज लिया और फिर वो एक आ, पता नहीं कुछ बना के मेरे को दिया था कि ये आप दिखा देना एफिडेविट या जो भी था, तो वो कम से कम उसके पाँच सौ चार सौ रुपये उसने ले लिए। अब मेरे को टोटल यहाँ पर हो गए खर्चे बारह तेरह सौ। मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं, इससे पीछा तो छूटेगा, Recovery agent वाले आएंगे तो नहीं। लेकिन दो तीन दिन के बाद जब Recovery agent आए, मतलब वो ऐसा नहीं है कि पर डे आते थे, एक दो दिन चार दिन छोड़ के आते थे, तो मैं वेट करा कि आप मैं जो है ये नोटिस दिखा दूंगा तो हो सकता है कि Recovery agent मेरे पास ना आए। लेकिन जब Recovery agent मेरे घर पे आया और मैंने वो नोटिस दिखाया कि ऐसा ऐसा है, तो उन्होंने क्या बोला कि इससे मेरे को कोई लेना देना नहीं है, चाहे तुम जो भी कर लो, ये फेंक दो इसको कूड़े में, हमको तो हमारा पैसा चाहिए चाहे कुछ भी हो। फिर क्या हुआ, मैंने उस टाइम में उनको कैसे कैसे करके बोला कि मेरे को थोड़ा टाइम दो, मैं सोच के बताता हूँ और मैं पैसे अरेंज कर रहा हूँ। तो ऐसे करके मैं टालता रहता था। ऐसा नहीं है कि मैं उनको बोलता था मैं पैसे दूंगा ही नहीं, जो करना है कर लो। जितना आप उस पर अकड़ेंगे, मतलब जितना आप अकड़ के बातें करेंगे वो उतना ही आपसे अकड़ के बातें करेगा। तो यहाँ पर मैं आपको तीसरा स्टेप बताऊंगा कि कैसे क्या करना होता है। अब मान के चलिए मैं क्या करा कि मैं वकील के पास दोबारा गया, मैंने बोला कि सर वो तो कह रहे हैं कि इससे कुछ नहीं होता, ये नहीं होता। फिर मैंने बोला कि रुको मैं ऐसा करता हूँ कि एक एक और चीज़ है, मैं आप नोटिस वगैरह या पता नहीं क्या चीज़ है वो आपको मैं बनवा के दे देता हूँ, आप जो है इसके मदद से आपके पास वो Recovery agent नहीं आएंगे, मैं कोर्ट से ये करा दूंगा वो करा दूंगा। फिर उसने मेरे से सात सौ आठ सौ जो भी फीस थी वो आप ली, मतलब कि मेरा यहाँ पर दो पच्चीस सौ रुपये के करीबन करीबन खर्च हो गया। तो मैंने भी कान पकड़ लिया, मैंने बोला इससे भी कुछ नहीं होने वाला। तो यहाँ पर दो ऑप्शन तो मेरे चले गए, एक तो मैं पुलिस के पास गया तो पुलिस वाले ने तो मेरे को सीधे बोला कि लोन तूने लिया था तो तूने तू जान, मैं नहीं जानता इसके बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ज़रूरी नहीं कि पुलिस वाले भी आपके साथ ऐसे करेंगे। जो भी आपके पास Recovery agent वाले आते हैं उसका वीडियो बना लो या फोटो खींच लो और पुलिस वालों को जाके दिखाओ कि सर ऐसा ऐसा मेरे साथ हो रहा है, प्लीज़ हेल्प। तो हो सकता है कि वो आपकी हेल्प कर दे, लेकिन मेरी तो हेल्प नहीं हुई थी, तो वो मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि सभी पुलिस वाले एक ही जैसे होते हैं। और जहाँ तक जो वकील की बात रही तो वकील तो अब ऐसा नहीं है कि देखो उनका प्रोफेशन ऐसा है और उन्होंने मेरे से पैसे तो ले लिए लेकिन हुआ कुछ नहीं। तो वहाँ पर पैसे तो मेरे पास वैसे भी नहीं थे, लेकिन कैसे न कैसे करके मैंने सोचा कि Recovery agent से पीछा छुड़ा लूँगा वकील की मदद से, लेकिन वो भी नहीं, फेल हो गया। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि किस तरीके से मैंने Recovery agent से पीछा छुड़ाया। मतलब यहाँ तो पुलिस से हेल्प मेरे को मिली नहीं और ना ही वकील से कुछ ज़्यादा हेल्प मिल पाई। तो यहाँ पर मैंने कैसे Recovery agent से पीछा छुड़ाया, तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि मैं पुलिस के पास तब गया कि जब मेरे पास एक महीने पहले से ही Recovery agent मेरे पास घर पर आने लग गए। तो ये वीडियो मैं देखो दोस्तों इसलिए नहीं बना रहा हूँ ताकि आप क्रेडिट कार्ड का पेमेंट करें ना या कोई भी लोन का पेमेंट ना करें इस वीडियो को देखने के बाद। ऐसा नहीं है कि आप अगर पेमेंट नहीं करते हैं तो आपका सिविल जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगा और कल के डेट में लोन नहीं मिल पाएगा, क्योंकि मेरे को भी कम से कम एक साल तक किसी भी तरीके का कोई भी लोन नहीं मिला। तो वीडियो बनाने का मोटो सिर्फ यही है कि अगर आपको परेशानी हो रही है, Recovery agent आपके पास बार बार आ रहे हैं, तो कैसे आप उसका पीछा छुड़ा सकते हैं। तो आपको मैंने जैसे कि बताया, एक तो पुलिस का ऑप्शन बताया था और एक वकील का ऑप्शन बताया था, तो दोनों तो मेरी हेल्प नहीं कर पाए। अभी मैं आपको जो बता रहा था कि किस तरीके से मैंने अपनी खुद से ही हेल्प की अपने आप की। तो पहले आपको मैं बता दूं कि Recovery agent आपके पास भले ही पचासों बार आए, दसों बार आए, तो अगर आप मान के चलिए अकेले रहते हैं तो आप रूम चेंज कर लीजिए, कोई कुछ नहीं करने वाला, आपके पास कॉल्स आती रहेगी। लास्ट में बैंक खुद ही आपको बोलेगा कि सर Settlement करा लो, प्लीज़ Settlement करा लो। Settlement की कॉल आने लग जाएगी वो कम से कम पाँच महीने छः महीने के बाद, क्योंकि पाँच महीने तो कम से कम आपको कॉल करके परेशानी कर देंगे वो लोग। आप नया नंबर भी ले लेंगे तो उस पर भी पता नहीं कैसे कॉल चली जाती है, क्योंकि मैंने भी नया नया नंबर ले लिया था तो उस पर भी कॉल्स आती रहती थी। तो आपको मैं यहाँ पर एक चीज़ बता दूँ कि अब जो है अगर मान के चलिए कि आपके पास Recovery agent आने लग जाते हैं तो कम से कम वो तो आपको दो तीन महीने तो छोड़ेंगे नहीं, दो तीन महीने आपको पकड़ के रखेंगे, पैसे दो पैसे दो पैसे दो, बस यही बोलेंगे। आप कभी-कभी क्या कीजिए कि जो भी आपके पास एजेंट आते हैं तो उससे पोलाइटली बात कीजिए। ऐसा नहीं है कि आप एग्रेसिव होकर उसे बात कर रहे हैं और आप उससे बोले कि मैं नहीं दे रहा पैसे, जा जो करना है कर ले। आप बोलो हाँ दे रहा हूँ दे रहा हूँ दे रहा हूँ, नहीं दे रहा हूँ, कब दे रहा हूँ, बोला हाँ परसों दे रहा हूँ, पाँच दिन के बाद, दस दिन के बाद, टालते रहिए टालते रहिए। लास्ट में वो खुद ही थक जाएंगे। बाद में फिर आपके पास बैंक की तरफ से कॉल आएगी कि सर आप क्रेडिट कार्ड का Settlement करा लो। अब Settlement आपको बैंक इतने जल्दी नहीं बोलते कि Settlement हम आपको दे रहे हैं। अब मान के चले कि आप छः महीने पेमेंट नहीं करते हैं, सात महीने नहीं करते हैं, तो बैंक को भी ये अंदाज़ा हो जाता है कि अब जो है ये पेमेंट नहीं आने वाली। अब पूरा पेमेंट नहीं आ रही तो कम से कम आधा पेमेंट तो हम निकलवा लें कि कम से कम जो है आ, कुछ पैसे तो आए। अब मान के चलिए कि एक लाख रुपए का डिफ़ॉल्ट करते हैं या एक लाख रुपए का पेमेंट नहीं किया तो बैंक भी ये सोचते हैं कि कम से कम चालीस पचास साठ हज़ार जो भी है, तीस पैंतीस हज़ार जो भी है वो आ जाए कम से कम। तो लास्ट में आपको कॉल आने लग जाए कि सर आप Settlement करा लो। फिर वो आपको मेल पे एक लेटर देंगे, लेटर देने के बाद आपको ये बोलेंगे कि सर आप इस इतने का आप हम Settlement कर रहे हैं, आप इसका पेमेंट प्लीज़ आप जो है ये कर दीजिए, या अगर आप इसका पेमेंट अगर फुल्ली नहीं करना चाहते तो मंथली हम कर देते हैं, तो मंथली आप पे कर दीजिए। अब मान के चलिए कि जैसे कि मैंने फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का Settlement कराया था, तो उस केस के अंदर वो मंथली बना दिया उन्होंने ई एम आई और मैं मंथली उसका पे करने लग गया। तो यहाँ पर आपको कम से कम छः महीने का आप तो आपको परेशान करेगी बैंक, मतलब छः महीने तक आप कुछ भी नहीं कर सकते। अगर आपको हेल्प मिल जाती है वकील और पुलिस से तो अच्छी बात है, नहीं मिल पाती तो छः महीने तक पत्थर बन जाओ और वो आपको जो भी बोलते हैं हाँ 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 बोलते रहो, आपको मार नहीं सकते, आपको पीट नहीं सकते, वो आपको बस परेशानी करेंगे और परेशान इतना कर देंगे कि आप कहीं ना कहीं से जो है पेमेंट सोचेंगे कहीं ना कहीं से पेमेंट कर दूँ। अगर नहीं भी पेमेंट कर पा रहे हैं तो उस केस के अंदर आप सिर्फ ये कीजिए कि वेट कीजिए कम से कम चार पाँच महीने का, छः महीने का, कि आपके पास खुद ही जो है बैंक कॉल करने लग जाएगी कि आप पेमेंट तो आप जाहिर सी बात है कि बैंक को भी लगने लग जाएगा कि पेमेंट तो आप आने वाली नहीं है, तो चलो Settlement करा के कुछ पैसा जो है आपसे रिकवर कर ले। और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको यही बोलना चाहता हूं दोस्तों कि अगर आपके पास पैसे हैं और आप पे करने में सक्षम हैं, आप पे कर सकते हैं, तो क्रेडिट कार्ड का पेमेंट या किसी भी लोन का पेमेंट कर देने में ही भलाई है, क्योंकि सिविल अगर ख़राब हो जाता है, क्योंकि मैंने देखा है कि सिविल ख़राब हो जाने की वजह से मैं अपना कुछ भी चीज़ फाइनेंस कराता तो वो रिजेक्ट हो जाता, तो बहुत दुख होता है कि आप आपने आप एक बार डिफ़ॉल्ट कर देते हैं तो आपका लाइफ में जो है आगे आने वाले टाइम में कोई भी बैंक लोन नहीं देगा। तो अगर आपके पास हाँ मजबूरी है कि नहीं पे कर पा रहे, एजेंट आपके घर में आ रहे हैं, तो पत्थर बन जाइए। छः महीने तक तो जो है आपको वो परेशान करेंगे, ये Recovery agent वाले घर पे आएंगे। अगर आप पुलिस का सहारा लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, अगर आप वकील का सहारा लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, जैसे मैंने भी लिया। तो आप देख, मैंने आपको तो बता ही दिया कि हुआ क्या था। तो अगर आपके पास पैसे हैं तो आप पे कर दीजिए, अगर नहीं है, नहीं हो पा रहा है तो उस केस में लास्ट में अगर पाँच से छः महीने बैंक आपको परेशान करेगी करेगी, लास्ट में जाके आपको ऑप्शन देगी कि आप उसका Settlement करा लो, और जो भी Settlement का अमाउंट है अगर आप ईएमआई में करवाना चाहते हैं तो ईएमआई में भी कर देती है, नहीं तो अगर आप टोटल पेमेंट करना चाहते हैं तो टोटल कर सकते हैं। जैसे मान के चलिए कि आपने एक लाख का डिफ़ॉल्ट किया तो आप बैंक डिसाइड कर दे कि इतने अमाउंट पे आपको Settlement हम करा के दे रहे हैं, तो अब इसका पेमेंट आप कीजिए, Recovery agent आपका आना बंद हो जाएगा। दोस्तों धन्यवाद।